ओ हाय, अरे क्या हुआ, ऐसे मुंह क्यों लटका रखा है, क्यों उदास हो?
बहुत उदास हूँ यार, क्या बताऊँ। एक तो आगे से ही डाउट में हूँ कि भाई आगे क्या स्ट्रीम लूँ, क्या कैरियर ऑप्शन। सच में ना दसवीं पास करके ना बहुत डाउट में हूँ सच में। और ऊपर से मेरे रिश्तेदार, आप तो जानते ही हो यार, पूछ पूछ के दिमाग खराब कर लिया कि कौन सी स्ट्रीम लेनी है, क्या कुछ लेना है। टोटली कंफ्यूज हूँ कि भाई क्या करूँ, सच में बहुत ज़्यादा।
अरे तो इसका तो सिंपल आंसर है, DMIT करवा लो, उससे सब क्लियर हो जाता है।
अरे यार भैया सब कह तो रहे हैं कि DMIT करवा लो, DMIT करवा लो, लेकिन ये DMIT है क्या चीज़ और DMIT करवाने से होगा क्या?
अरे भाई सुनो मेरी बात सुनो, DMIT की फुल फॉर्म जो है ना, DMIT का मतलब है डर्मेटोग्राफिक मल्टीपल इंटेलिजेंस टेस्ट, ठीक है। और इसका जो मतलब है ना वो इसके फर्स्ट वर्ड में ही छुपा हुआ है, डर्मेटोग्लाइफिक्स। डर्म का मतलब होता है हमारी जो स्किन होती है और ग्लाइफिक्स का मतलब है कि भाई हमारी जो रेखाएं होती हैं, तो हमारी जो फिंगरप्रिंट्स है ना उनका हमारे ब्रेन लोब्स के साथ कनेक्शन होता है और उसी कनेक्शन की स्टडी DMIT के अंदर की जाती है। तो सिंपल सी बात है, इसके अंदर हमारे जो एक तरह से हमारा ब्रेन भगवान ने बनाया तो उसकी मैपिंग हमारे हाथ में दी है। ये बिल्कुल वैसा ही है जैसा हम घर बनाते हैं और उसका नक्शा ब्लूप्रिंट हम तैयार करवाते हैं, ठीक है। ये साइकोलॉजिकली प्रूवन है, साइंटिफिकली प्रूवन है कि भाई हमारे ब्रेन के अंदर 1200 करोड़ न्यूरॉन सेल्स हैं और वो न्यूरॉन सेल्स किन किन लोब्स के अंदर किस किस परसेंटेज में है, ये हमारी ब्रेन मैपिंग होती है इसके अंदर, DMIT के अंदर, ठीक है। और उससे हमें पता चल जाता है कि हमारी क्या-क्या इनर क्वालिटीज़ हैं और उन इनर क्वालिटीज़ के चलते हमारी क्या पर्सनैलिटी है, हमारा ब्रेन किस सब्जेक्ट में अलाउ करेगा, किस स्ट्रीम में अलाउ करेगा, हम किस चीज़ के अंदर अपना फ्यूचर देख सकते हैं, ये सारा कुछ हमें DMIT से पता चल जाता है कि भाई हमारा IQ कैसा है, AQ कैसा है, EQ कैसा है, CQ creative quotient कैसा है, ये सारी चीज़ें पता चल जाती हैं तो सब कुछ क्लियर हो जाता है।
अरे वाह यार, ये DMIT इतनी सही चीज़ है। चलो यार फिर तो सच में करवानी चाहिए। मतलब ये सच में इफेक्टिव है क्या?
इफेक्टिव और तो और ये 160 कैरियर ऑप्शंस में से आपको 40 कैरियर ऑप्शंस चूज करके देता है, वो भी स्टार रेटिंग के साथ कि भाई क्या इनर क्वालिटी आपकी, आपके अंदर है और किस इनर क्वालिटी के चलते आपको किस कैरियर ऑप्शन को चूज करना चाहिए और उसके अंदर सक्सेस रेट आपकी क्या रहेगी, आपका इंटरेस्ट क्या है, आपके आसपास वाले लोग इस चीज़ को समझ पाएंगे अच्छे से कि हाँ भाई बिल्कुल जैसे आपकी रिपोर्ट में आया है आप उसी तरीके से नेचर के अंदर इंटरेक्ट करते हैं। और गजब की बात यह है कि ब्रेन लोब्स में न्यूरॉन सेल्स की परसेंटेज पता करने से सबसे इंटरेस्टिंग बात यह पता चलती है कि आपका लर्निंग पैटर्न क्या है, मतलब आप किस तरीके से ज़्यादा एक्वायर करते हो, ठीक है। और एक्वायरिंग मेथड्स पता चलने से पेरेंटिंग टिप्स भी दी जाती है कि आप अपने बच्चे को कैसे केयरफुली हैंडल कर सकते हो कि बच्चा डिप्रेशन में ना जाए और बच्चा जो है ओवर कॉन्फिडेंस में भी ना जाए, ठीक है? बिल्कुल बैलेंस्ड लाइफ चले, इसके लिए DMIT आपको अच्छे से गाइड करता है। तो पेरेंटिंग टिप्स भी मिल जाती है, बच्चे को लर्निंग पैटर्न पता चल जाता है कि भाई मैं कैसे पढ़ सकता हूँ, कैसे अगर मैं पढ़ूँ तो ज़्यादा सीख सकता हूँ, ये सारी चीज़ें हमें DMIT बताती है। इसके अलावा हमारी हैंड डोमिनेंस और ब्रेन डोमिनेंस का भी पता चलता है, हमारी क्या पर्सनैलिटी है इसका पता चलता है, हम किस हैंड से। देखो अब जब बच्चा स्टार्टिंग में ही स्कूल में एडमिशन लेने जा रहा है तभी उसकी DMIT हो जानी चाहिए वैसे तो, ताकि उसके ब्रेन डोमिनेंस के बेसिस पर यह पता लगाया जा सके कि वो बच्चा लेफ्ट हैंडेड होगा या राइट हैंडेड होगा, ठीक है। हमने अक्सर देखा है कि ऑलमोस्ट लोग राइट हैंडेड होते हैं और क्रिएटिव लोग लेफ्ट हैंडेड होते हैं, तो वो बिल्कुल उनका माइंड सपोर्ट करता है उस तरीके से। तो ये बिल्कुल साइंटिफिकली प्रूवन है और साइकोलॉजिकली ये टेस्ट होता है, तो इस टेस्ट को तुझे करवाना चाहिए भाई, सच में बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है ये।
चलो ठीक है, थैंक यू सो मच, आपने मेरी बहुत हेल्प की है। अब मैं जल्दी से बात करते हैं चलो पापा से और जल्दी से DMIT करवाते हैं। बिल्कुल, अगर कोई अच्छी सी आपके जानते हो कि आप कोई DMIT करवाता हो यार, प्लीज़ मुझे बताओ, मुझे सच में नहीं पता इसके बारे में।
हाँ बिल्कुल पता है मुझे। देखो सिंपल सी बात है कि मेरे ख्याल से मैंने जहाँ से DMIT करवाई है तुझे भी वहाँ से ही करवानी चाहिए, ठीक है। मैंने DMIT करवाई है मीत NOLEDGE HUB, जिनका हेड ऑफिस सादुल शहर में है, श्री गंगानगर राजस्थान के अंदर, ठीक है। तो भाई नंबर नोट कर लो, M K H Meet Knowledge Hub, इनका यूट्यूब चैनल भी है मीत NOLEDGE HUB के नाम से, ठीक है। और ऐप भी है एम के एच ट्यूटर के नेम से, प्ले स्टोर पर मिल जाएगी। और ज़्यादा है तो कॉन्टैक्ट नंबर नोट कर लो, मुझे याद है देखो nine seven eight three one eight triple zero nine, और इसके अलावा nine eight two eight two five seven one eight five, ठीक है। तो जल्दी से आ, नोट कर लो, ठीक है, नंबर इनको व्हाट्सएप करो, रजिस्टर कर लो और जल्दी से DMIT करवा लो और अपने फ्यूचर को एक क्लियर क्लियर माइंडसेट के साथ स्टार्ट करो, ठीक है। ऐसे कंफ्यूजन में रह करके माइंडसेट जब तक सेट नहीं होगा हम अच्छे से ना तो आगे बढ़ पाएंगे। और सिंपल सी बात है कि मान लीजिए कान पकड़ना है तो घुमाकर पकड़ें या डायरेक्ट पकड़ें, वो डिफरेंस आ जाएगा, ठीक है। तो तूफानों के हवाले मत छोड़ो, खुद कंट्रोल करो अपनी लाइफ को। Thank you so much.